हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel study maths ninety one. तो आज मैं आप लोगों के लिए सत्रह फरवरी की सेकंड शिफ्ट की हिंदी जो आपके एग्जाम में पूछी गई थी वो लेके आई हूँ, ताकि उससे आप लोगों को क्या फ़ायदा होगा। पहली बात तो आप ये सोच रहे होंगे हम पुराना क्यों देखें, तो उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि एक तो आपको दोबारा से ये पता चल जाएगा पेपर किस लेवल का आता है, और यकीन मानो आप लोगों को उससे बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि उसी टाइप के क्वेश्चन फिर से बनेंगे, क्योंकि टॉपिक तो वही रहेंगे, टॉपिक थोड़ी ना चेंज हो जाएंगे। बाकी आप लोग उनके आंसर दीजिए, एज अ प्रैक्टिस सेट उसको लीजिए, ठीक है। और जैसे ही ये ख़त्म हो जाएगा, चारों शिफ्टों के मैं एग्ज़ाम के जो पेपर हैं वो करा दूँगी, तो उसके बाद में मैं आपको डेली एक प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगी इसी तरह से। उससे क्या होगा, आपकी हिंदी इतनी अच्छी हो जाएगी, प्रैक्टिस हो जाएगी कि जब आप एग्ज़ाम में हिंदी देंगे तो कम से कम समय में आप, आप हिंदी पूरी कर पाएंगे और आपके हिंदी के ऑलमोस्ट क्वेश्चन सही जाएंगे, क्योंकि मैंने सारी हिंदी आपको टॉपिक वाइज पढ़ाई और जो टॉपिक रह गए हैं वो भी मैं आपको कराऊँगी, ठीक। टॉपिक भी कराऊंगी, टेस्ट भी कराऊंगी, जिससे आपको हिंदी में कोई दिक्कत नहीं होगी। और ऐसे ही जी एस, मैं जैसे ही हिंदी के ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद जी एस का भी आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट लेके आने वाली हूँ, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, सत्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस की सेकंड शिफ्ट, सेकंड ठीक है, शिफ्ट हिंदी, क्या हिंदी, ठीक है, हम ये करने वाले हैं, ठीक है। उम्मीद है आपको कल की क्लास अच्छी लगी होगी और आप आज की क्लास भी अच्छे से देखेंगे, ठीक है। चलिए देखिए, पहला थर्टी नाइन क्वेश्चन, ठीक है, थर्टी नाइन क्वेश्चन से स्टार्ट है इसमें हिंदी। तो पहला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द तद्भव है, कौन सा, चाहे मैं क्वेश्चन लगा दूंगी आप लोगों के लिए। थर्टी नाइन क्वेश्चन देखिए, दिख रहा होगा आप लोगों की स्क्रीन पे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? मृतिका, बानर, ओष्ठ और आपका उल्लू। तो बताइए, देखिए मैंने आपको कल बताया था, मैंने आपको कल क्या बताया था, मैंने आपको ये बताया था कि जिसमें शाह वगैरह दिखे या कोई वैसी वाली मात्रा दिखे, आधा शाह दिखे या वाह दिखे, तो वो वाले शब्द कैसे होते हैं, वो आपके तत्सम होते हैं, यानी संस्कृत के शब्द। तो देखिए इसमें मृतिका दिख रहा है आपको, ठीक है, मृतिका क्या पूछा है, तद्वत पूछा है। मृतिका का मिट्टी हो जाता है, ओष्ठ का ओठ हो जाता है, है ना, बानर का आपका बंदर हो जाता है, बानर का क्या हो जाता है, बंदर हो जाता है। क्या बच्चा, उल्लू। ये क्या है आपका, यही क्या है, तद्भव है, यही क्या है आपका, तद्भव है, ये क्या है आपका, तद्भव है। तो आंसर क्या हो गया आपका, उनतालीस का डी हो गया। उनतालीस का क्या हो गया आपका आंसर, डी हो गया, याद रहेगा। चलिए आगे देखते हैं चालीस क्वेश्चन, चालीसवां क्वेश्चन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है फोर्टी क्वेश्चन। देखिए दिख रहा होगा आप लोग को फोर्टी क्वेश्चन, पढ़िए और आंसर दीजिए फोर्टी क्वेश्चन, ठीक है। देखिए फोर्टी क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम है, ठीक है, कौन सा शब्द तत्सम है। तो देखिए क्या क्या लिखा है, शुष्क, सांवला, सीख या सींग। अब बताइए, देखिए मैंने आपको बताया ना, जहाँ पे ये वाला सा दिखे, ये दिखे, ठीक है, और आपका कौन सा रह गया, और आपका ठीक है, शाशा, हाँ, तो बस ये जो दिखे तो हमेशा क्या होगा, वो आपका तत्सम होगा, ठीक है। तो अब इसमें कौन सा है, शुष्क, शुष्क क्या है, तत्सम हो गया, यानी कि आंसर हो गया ए। बाकी सीख, सांवला और सींग ये क्या होंगे, तद्भव शब्द होंगे, ये क्या होंगे आपके, तद्भव होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है फोर्टी वन, कौन सा है फोर्टी वन, कौन सा है फोर्टी वन। देखिए निम्नलिखित में से चांदनी शब्द के पर्यायवाची किस विकल्प में है, कौन से शब्द के, चांदनी शब्द के, कौन से शब्द के, चांदनी शब्द के। देखिए ऑप्शन क्या क्या है इसमें, ऑप्शन क्या क्या है इसमें, ऑप्शन है इसमें ज्योत्सना ललना, कौमुदी मंदाकिनी, कौमुदी ज्योत्सना और चंद्रिका और चंद्रहास। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सी। कौन सा होगा, सी। क्या है, कौमुदी, कौमुदी और ज्योत्सना। क्या हो जाएगा, ये हो गए आपके चांदनी के पर्यायवाची, याद रहेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, सी। चलिए आगे बढ़ते हैं फोर्टी थ्री की ओर, सॉरी फोर्टी टू हो गया, हाँ नहीं फोर्टी टू की ओर, कौन सा फोर्टी टू, कौन सा फोर्टी टू, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फोर्टी टू, आगे लिख लेता हूँ ऊपर forty two. Forty two question क्या है आपका, फोर्टी टू क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए दिया गया संग सुसंगत है? कौन सा वाक्यांश के लिए दिया गया शब्द सुसंगत है? देखिए बताइए, सत्र ऑप्शन ए है शत्रु को जीतने वाला, अजात शत्रु, जो पढ़ा ना गया हो अपठनीय, जो पहले ना हुआ हो होनहार, आदि से अंत तक अधोपतान। तो देखिए शत्रु को जीतने वाला ये भी गलत है, ठीक है, ए भी गलत है, बी भी गलत है, सी भी गलत है, डी सही है इसका, आदि से अंत तक। क्या आंसर होगा इसका, आदि से अंत तक, आदि से अंत तक, इसे क्या बोलते हैं, अधोपतान, ठीक है। तो कौन सा आंसर हो गया इसका, डी सही होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कौन सा फोर्टी टू हो गया, नेक्स्ट है फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्टी थ्री, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द युग्म, ठीक है, निर्वाद और निर्विवाद का उचित अर्थ है। तो देखिए किसका, किस किस का अर्थ पूछा है, निर्वाद और निर्विवाद, ठीक है, बताइए इन दोनों का भिन्न अर्थ पूछा है। तो देखिए क्या होगा इसमें, क्या क्या देखा है, विवाद रहित, मित्रता, निष्कासन, भाईचारा, निंदा, भ्रम। तो देखो इसका क्या होगा, इसका होगा निर्वाद का होता है निंदा, ठीक है, और इसका होता है विवाद रहित, निर्वाद का विवाद रहित। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी। कौन सा हो जाएगा, डी, निंदा और विवाद रहित, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी। कौन से का, फोर्टी थ्री का। चलिए आगे बढ़ते हैं फोर्टी फोर को, फोर्टी फोर कौन से क्वेश्चन पे, फोर्टी फोर, ठीक है।
फोर्टी फोर क्वेश्चन क्या है, फोर्टी फोर क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए इसका। निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो क्या है, देखिए पढ़िए पहला, कौशल्या ने मुझे मथुरा दिखाया। क्या अशुद्ध वाक्य बताना है, ये तो शुद्ध है। कौशल्या ने मुझे मथुरा दिखाया, ये ठीक है। तुम मेरे तरफ क्यों चले आ रहे हो, देखो आगे बढ़ने की, तुम मेरी तरफ, मेरे नहीं होता, क्या होगा, ठीक है ऑप्शन बी, तुम मेरी तरफ क्यों चले आ रहे हो, मेरी तरफ क्यों चले आ रहे हो, यही तो होगा, मेरे नहीं होगा, ठीक है, मेरे नहीं होगा। तो आंसर क्या हो गया इसका, ऑप्शन बी हो गया, ठीक है, ऑप्शन बी हो गया। बाकी सब सही है। गीता ने सुशीला को आवाज़ लगाई पर वह चली गई। कश्मीर में कई स्थल देखने योग्य है, ठीक है, समझ में आ गया। तो आंसर क्या हो गया इसका, फोर्टी फोर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम फोर्टी फाइव क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन तुम फोर्टी फाइव क्वेश्चन क्या है, फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, लिंग की दृष्टि से कौन सा विकल्प गलत है, ठीक है, किसकी दृष्टि से, लिंग की दृष्टि से, दृष्टि से गलत वाक्य बताना है, कौन सा गलत वाक्य, ठीक है। तो ऑप्शन क्या क्या दे रखे हैं, देखिए ऑप्शन दे रखे हैं आपका इसका तनुज, ऑप्शन दे रखे हैं तनुज तनुजा, ठीक है, तनुज तनुजा, और बी है आपका बनिया बनियान, ठीक है, सी है सांप सांपिन सांपिन, डी है आपका चूहा चूहिया। तो बताइए आंसर दीजिए, चूहा चूहिया। तो देखिए आप लोगों को पता है लिंग की दृष्टि, देखो तनुज का तनुजा होता है, ये भी सही है, ठीक है, सांप का सांपिन हो सकता है, चूहा का चूहिया होगा, बनिया का बनियान नहीं होगा, है ना, बनियान का बनिया का बनियान नहीं होगा, बनियानी बनियानी होगा, या फिर हमारे यहाँ तो बने नहीं बोलते हैं, ठीक है। तो ये अलग अलग बोला जाता है हर जगह, तो इसका क्या होगा, ये होगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, कौन कौन सा क्वेश्चन, फोर्टी सिक्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। वधु शब्द का बहुवचन, कौन सा शब्द, कौन सा शब्द है, वधु शब्द का बहुवचन, वधु शब्द का बहुवचन। देखिए ऑप्शन क्या दे रखे हैं, वधुएं, ऑप्शन बी दे रखा है वधुएं, ऑप्शन सी दे रखा है वधुएं, और ऑप्शन डी है वधुएं। तो बताइए आंसर क्या होगा इसका, दिख रहा है, चलो इंक डाल लेते हैं अभी। तो इसका आंसर क्या होगा, देखो वधुओं का ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्या होगा, वधुएं। क्या होगा, छोटी ए की मात्रा और ए पर ये, ठीक है, क्या होगा, वधुएं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं इंक डाल लेती हूँ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन। कौन सा क्वेश्चन है? Forty seven. कौन सा क्वेश्चन है? फोर्टी सेवन। दिख रहा होगा फोर्टी क्वेश्चन सेवन आपको। माँ ने बच्चे को मिठाइयाँ दी, माँ ने बच्चे को मिठाइयाँ दी, रेखांकित शब्द में कौन सा कारक है? रेखांकित शब्द में कौन सा कारक है? ऑप्शन है अपादान कारक, ऑप्शन बी है संबंध कारक और करण कारक और संप्रदान कारक। तो बताइए माँ ने क्या किया? बच्चे को मिठाइयाँ दी। माँ ने क्या किया? बच्चे को मिठाइयाँ दी, ठीक है। तो ये कौन सा हो जाएगा? इसका हो जाएगा संप्रदान कारक, संप्रदान कारक। आंसर डी ठीक है, ठीक है, आंसर डी ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question forty eight question, forty eight question क्या है? भौतिकी शब्द में प्रत्यय। चलिए बताइए भौतिकी शब्द में प्रत्यय, भौतिकी शब्द में प्रत्यय कौन सा है? देखिए ऑप्शन है की, ई, इक और डी का। चलिए बताइए। तो देखिए भौतिकी शब्द में क्या है प्रत्यय? कौन सा होगा? ई। कौन सा होगा? ई, भौतिकी, ठीक है, भौतिक प्लस ई यानी भौतिकी, ठीक है, याद रहेगा। तो ऑप्शन बी ठीक हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये, आप लोगों को इससे प्रैक्टिस भी होगी, ठीक है, इससे क्या होगी? प्रैक्टिस भी होगी। फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का है निर्भिमान, निर्भिमान, ठीक है, निर्भिमान शब्द में उपसर्ग, शब्द में उपसर्ग, उपसर्ग बताना है, उपसर्ग है। देखिए ऑप्शन है आपका निर, ऑप्शन बी है आपका निर्भी, ठीक है, ऑप्शन सी है इसका निरा और ऑप्शन डी है इसका निर। क्या है? निर। तो आंसर दीजिए आप, क्या होगा इसका आंसर दीजिए, इसका क्या होगा? तो देखिए निर्भिमान, तो इसमें क्या हो जाएगा? देखो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, निर प्लस अभिमान, निर प्लस अभिमान। मैंने इस निर को हलंत में तोड़ दिया, ठीक है, तो क्या आ रहा है इसमें उपसर्ग? निर। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। अगर हमें किसी चीज़ का ना समझ में आए उपसर्ग या प्रत्यय, तो हम उसे तोड़कर उसको देख सकते हैं, तो वो हमें समझ में आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा इससे हमें समझ में आ गया कि निर क्या हो जाएगा इसमें, निर हलंत वाला, ये वाला निर नहीं, क्योंकि इसमें से हमने आ निकाला, निर्भिमान, निर प्लस अभिमान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन है, विकल्प का सही समास विग्रह नहीं हुआ है। सही समास विग्रह नहीं हुआ है, किसका नहीं हुआ है? विग्रह नहीं हुआ है, बताइए किसका नहीं हुआ है। देखिए ए है वेद पुराण, वेद पुराण, इसका क्या हुआ है? इसका हुआ है वेद और पुराण, वेद और पुराण। तो ये बताइए ये सही है या गलत है, बताइए। तो ये क्या है? बिल्कुल सही है। देह लता, देह लता, इसका क्या है? लता रूपी देह, लता रूपी देह, ये भी ठीक है, ठीक है, ये भी ठीक है। नेक्स्ट क्या है? यज्ञशाला, यज्ञशाला, यज्ञ के लिए शाला, यज्ञ के लिए शाला, तो ये भी ठीक है। इसका मतलब क्या है आपका? गलत, डी। इसका क्या होगा? नवनिधि, नवनिधि क्या दे रखा है इसमें? इसमें दे रखा है आपका नौ प्रकार की निधियां, नौ प्रकार की निधियां इसमें ये दे रखा है, तो यही आपका क्या है? गलत है। होगा क्या इसमें? इसमें होगा क्या? देखिए ये गलत है, यही आपका ऑप्शन हो जाएगा डी, इसका आंसर हो जाएगा, यानी यही गलत है। इसका क्या होगा? नौ निधियों का समूह ऐसा कर सकते हैं, या नौ निधियों का समाहार, नौ निधियों का समूह ऐसे कह सकते हैं, ठीक है, ये सही होगा। नौ प्रकार की निधियां नहीं होगा, समूह या समाहार ये कह सकते हैं इसको, ठीक है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को अच्छे से, ठीक है, अच्छे से समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। तो आगे बढ़ते हैं। इक्यावन क्वेश्चन हो गया, सॉरी पचास हुआ है, इक्यावनवा क्वेश्चन। इक्यावन क्वेश्चन क्या है? निश्चयवाचक सर्वनाम। बताइए, मैंने आपको करा चुकी हूँ क्लास, निश्चयवाचक सर्वनाम बताइए, सर्वनाम है। ऑप्शन दे रखे हैं, ये है, सॉरी ऑप्शन है कौन, बी है कुछ, सी है आपका यह है, और डी है क्या। अब बताइए, बताइए क्या होगा। तो ये तो आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको क्लास कराई है। निश्चयवाचक सर्वनाम क्या हो? कौन तो प्रश्नवाचक हो गया, कुछ अनिश्चयवाचक हो गया, क्या ये भी, तो ये क्या हो जाएगा? यह है, यह क्या हो जाएगा? निश्चयवाचक, ठीक है, निश्चयवाचक, ठीक है, याद रहेगा, ये क्या हो जाएगा? निश्चयवाचक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इक्यावन बावन क्वेश्चन, कबीश्वर का संधि विच्छेद क्या है? क्या है? कबीश्वर, कबीश्वर का संधि विच्छेद का संधि विच्छेद बताइए, मैं करा चुकी हूँ संधि विच्छेद क्या है। तो देखिए क्या होगा, पहले हम कर लेते हैं फिर ऑप्शन देख लेंगे। देखिए कभी तो आएगा ही आएगा, कभी ऐसे लिखा जाता है, ऐसे नहीं लिखा जाता है। कवि प्लस ईश्वर क्या होगा? कवि प्लस ईश्वर, यही तो होगा। कवि प्लस ईश्वर क्या हो जाएगा? कवि ईश्वर। कैसे, ये तो मैं आपको पहले भी करा चुकी हूँ। ये वाली ई, ठीक है, छोटी ई प्लस बड़ी ई मिलकर क्या बनाते हैं? बड़ी ई, ठीक है, ये आपको पता है। तो क्या हो जाएगा? कवीश्वर, ठीक है, याद रहेगा। तो इसका आंसर कौन सा है? Option number option number B है। बावन का क्या है? ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिफ्टी थ्री क्वेश्चन नंबर, ठीक है, फिफ्टी थ्री, ठीक है, फिफ्टी थ्री। क्या तो कोई तारे गिन सकता है? क्या कोई तारे गिन सकता है? कौन सा है? फिफ्टी थ्री देख लीजिए। क्या कोई तारे गिन सकता है वाक्य में किस चिन्ह का प्रयोग हुआ है बताइए। अर्धविराम है, कोष्टक चिन्ह है, निर्देशक चिन्ह है या प्रश्न। आपको साफ साफ दिख रहा है क्या कोई प्रश्नवाचक चिन्ह दिख रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रश्न सूचक चिन्ह, ठीक है, क्या हो जाएगा? प्रश्न सूचक चिन्ह, ठीक है, प्रश्न सूचक चिन्ह। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, प्रश्न सूचक चिन्ह। क्या हो जाएगा? प्रश्न सूचक चिन्ह, यही इसका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा क्वेश्चन है आपका अब? फिफ्टी फोर क्वेश्चन है। ईमानदार शब्द में कौन सा विशेषण है? मैंने अभी विशेषण की क्लास कराई है दो चार दिन पहले। ईमानदार शब्द में विशेषण, शब्द में विशेषण, तो बताइए, मैं ऑप्शन दे रही हूँ, इसका आंसर दीजिए। संख्यावाचक, संख्यावाचक नंबर बी, सार्वनामिक, ये सब करा चुकी हूँ मैं। सार्वनामिक, गुणवाचक, इनके एग्जाम्पल भी दिए थे मैंने, हर चीज़ कराई थी। डी, ठीक है, परिमाणवाचक, परिमाणवाचक। तो बताइए ईमानदार कौन सा होगा? हम किसी के गुण की बात कर रहे हैं, वह बहुत ईमानदार है, हम उसके गुण की बात कर रहे हैं ना, तो कौन सा विशेषण हो जाएगा ये? गुणवाचक विशेषण। कौन सा? गुणवाचक विशेषण। तो ईमानदार शब्द में विशेषण कौन सा है? गुणवाचक। वह व्यक्ति बहुत ईमानदार है, हम ऐसे कह सकते हैं ना, तो कौन सा हो गया? गुणवाचक। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिफ्टी फिफ्टी फोर हो गया।
चलिए फिफ्टी फोर हो गया, अब है फिफ्टी फाइव। कौन सा है? Fifty five. Fifty five निम्नलिखित क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको, निम्न में से सकर्मक क्रिया का उदाहरण कौन सा है? निम्न में से सकर्मक क्रिया का उदाहरण कौन सा है? राम मंदिर अयोध्या में बना है, रमेश ने खिलौने खरीदे, वह छत पर है, हाथी सो रहा है। देखिए सकर्मक, अभी मैंने क्रिया पढ़ा दूंगी आपको, सकर्मक और अकर्मक दो क्रियाएं होती हैं आपकी, सकर्मक अकर्मक। देखिए सकर्मक में क्या होता है, कर्म के साथ, कर्म के साथ कोई चीज़ आती है तो उसे कहते हैं सकर्मक क्रिया, और इसमें कर्म रहित। ठीक है, तो अब देखिए राम मंदिर अयोध्या में बना, ये तो है नहीं। रमेश ने क्या खरीदे? खिलौने खरीदे, तो ये क्या है? कर्म है। तो आंसर क्या हो जाएगा? रमेश ने खिलौने खरीदे, रमेश ने खिलौने खरीदे। ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, ये क्या है? कर्म कैसा है? सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स, गाय मीठा दूध देती है। फिफ्टी सिक्स, गाय मीठा दूध देती है, देती है। इसमें क्या है? ए है सामान्य वर्तमान काल, सामान्य वर्तमान काल, बी है आपका सामान्य भूतकाल, भूतकाल, सी है आपका तात्कालिक, तात्कालिक वर्तमान काल, और डी है आपका संदिग्ध, संदिग्ध वर्तमान। अब बताइए, आंसर दीजिए। ठीक है, तो इसका क्या होगा? देखो गाय मीठा दूध देती है, गाय क्या देती है? देती है, तो सामान्य वर्तमान काल। ये मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, ये भी अच्छे से। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सामान्य वर्तमान काल। क्या ता है ती है, मैंने पहचान भी बताई थी, इस तरह से कराए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गाय दूध देती है, सामान्य वर्तमान काल। ठीक है, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fifty seven. Fifty seven question क्या है? उमा से पढ़ा नहीं जाता, उमा से पढ़ा नहीं जाता। ठीक है, उमा से पढ़ा नहीं जाता, बाकी में कौन सा वाच्य है? मैंने वाच्य की क्लास भी कराई, कौन सा वाच्य है? वाच्य है। देखिए ऑप्शन में है आपका, वैसे तो आपको देख के ही पता चल रहा होगा, कर्मवाच्य, ठीक है, नंबर बी कृतवाच्य, नंबर डी सी है भाववाच्य, और नंबर डी कोई नहीं।
कोई नहीं। तो आंसर क्या होगा इसका? इसका आंसर क्या होगा? देखिए जब भी इस तरह के वाक्य होते हैं, मुझसे ये काम नहीं किया जाता, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, मुझसे खाया नहीं जाता, इसमें क्या होगा? भाववाच्य। कैसा होगा? भाववाच्य होगा, ठीक है। क्या होगा? भाववाच्य, ठीक है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अट्ठावन क्वेश्चन, कान पर जू ना रेंगना। देखिए अट्ठावन क्वेश्चन दिख रहा होगा, कान पर जू ना रेंगना, कौन सा? कान पर जू ना रेंगना मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? बहुत दुख होना, हिम्मत टूट जाना, कुछ असर ना होना, बदनाम करना। बताइए जब हम कहते हैं इसके तो कान पे जू नहीं रेंग रहा, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अट्ठावन का सी, कुछ असर ना होना, कुछ असर ना होना। क्या हो जाएगा इसका? कुछ असर ना होना। क्या हो जाएगा बेटा? कुछ असर ना होना, ठीक है, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है उनसठ, आकर्षण शब्द का विलोम। आकर्षण शब्द का विलोम, शब्द का विलोम, तो ये तो आपको ऐसे ही पता होना चाहिए। आकर्षण का विलोम क्या होता है? आकर्षण का विलोम क्या होता है? विकर्षण। आकर्षण का विलोम क्या होता है? विकर्षण। ऑप्शन में है तो देखिए इसमें ऑप्शन कौन कौन से दे रखे हैं। ऑप्शन दे रखा है दुराकर्षण, ठीक है, दुराकर्षण ऑप्शन दे रखा है दुराकर्षण, बी दे रखा है विकर्षण, ठीक है, और सी दे रखा है आपका अनाकर्षण, ठीक है। ऐसे ही अब एग्जाम्पल मिलेंगे आपको, ऐसे ही ऑप्शन मिलेंगे ताकि आप डाउट हो जाओ। पराकर्षण, तो बहुत से लोग तो इसमें पराकर्षण लगाए आएंगे, लेकिन इसका आंसर क्या है? विकर्षण। इसका आंसर क्या है? विकर्षण। इसका आंसर क्या है? विकर्षण। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, उनसठ हो गया, आगे बढ़ते हैं साठ। कौन सा क्वेश्चन है आगे? साठ। देखिए साठ है, दिख रहा होगा साठ क्वेश्चन, साठ क्वेश्चन दिख रहा होगा। सब और विपत्ति का होना, सब और विपत्ति का होना, इस अर्थ के लिए सही लोकोक्ति निम्नलिखित में से कौन सी है? आगे कुआं पीछे खाई, ऊंट के मुंह में जीरा, एक अनार सौ बीमार, एक तो करेला दूर दूसरा नीम चढ़ा, ठीक है। तो इसका क्या होगा? देखो सब और विपत्ति हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा? चारों ओर से विपत्ति आना, यानी आगे कुआं पीछे खाई। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, आगे कुआं पीछे खाई, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया? आगे कुआं पीछे खाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकसठ, क्या है? शांत रस का स्थायी भाव। शांत रस का स्थायी भाव, देखो कल भी स्थायी भाव पूछा गया था क्रोध का, ठीक है, तो आज क्या होगा बताइए? शांत रस का स्थायी भाव, ऑप्शन है जुगुप्सा, जुगुप्सा, ऑप्शन बी है आपका क्रोध, कल ये पूछा गया था, सी शोक, डी है निर्वेद। तो बताइए आंसर क्या होगा? शांत रस का स्थायी भाव क्या होगा? तो शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? निर्वेद। ठीक है, बाकी इन तीनों के आपको देने हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिए, कल जो मैंने आपको क्वेश्चन बता दिया था वो आपके दूसरी शिफ्ट में पूछ भी लिया गया। देखिए एक सेकेंड, देखिए कल जो मैंने क्वेश्चन आप लोगों को बताया था वो क्वेश्चन दूसरी शिफ्ट में पूछा भी गया था। ठीक है, देखिए क्या क्वेश्चन बताया था मैंने, कहा था शिल्पगत आधार पर दोहे का उल्टा, दोहे का उल्टा, उल्टा छंद कौन सा है? छंद है दोहे का उल्टा छंद। ये कौन सा क्वेश्चन है? Sixty two. तो दोहे का उल्टा कल मैंने आपको बता भी दिया था कौन सा होता है। ठीक है, आंसर दीजिए। तो ऑप्शन ए देख रखा है रोला, ऑप्शन बी दे रखा है चौपाई, ऑप्शन सी दे रखा है सोरठा छोटा, और ऑप्शन डी दे रखा है बरवे। तो बताइए क्या होता है, तो बताइए क्या होता है। तो ये कौन सा होता है? ये होता है सोरठा, जिसके चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दोहा के चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ठीक है, ये भी आ इसका मतलब क्या हो गया? ये मात्रिक छंद है। ये कैसा? सममात्रिक है। कैसा मात्रिक है? सममात्रिक है। कैसे पता? क्योंकि सबरे चरण में सममात्रिक छंद है, सारे चरण में इसमें समान मात्राएं हैं, तो ये कैसा छंद हो गया? सममात्रिक छंद हो गया। ठीक है, इस तरह से आपको पता भी होना चाहिए। ठीक है, तो याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसी तरह से आपको इससे प्रैक्टिस भी हो जाएगी और बहुत सारी चीज़ें क्लियर भी हो जाएगी इन क्लासेस से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्सटी टू क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट है आपका sixty three question. Sixty three question, Rahiman पानी रखिए। ठीक है, क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको सिक्सटी थ्री क्वेश्चन, रहीमन पानी रखिए बिन पानी सब चून, पानी गए न उबरे मोती मानस चून। इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अलंकार है, बार बार पूछा भी जाता है। तो इसमें कौन सा है? श्लेष अलंकार है, अनुप्रास है, यमक है या वीप्सा है। तो देखिए यमक अलंकार कौन सा होता है? जिसमें एक श, एक एक शब्द के दो अर्थ निकले, और श्लेष का मतलब क्या होता है? चिपका हुआ, यानी कि एक साथ चिपके हुए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? श्लेष अलंकार। ठीक है, अलंकार, श्लेष अलंकार। ठीक है, श्लेष अलंकार, ऑप्शन ए ठीक हो गया। नेक्स्ट है sixty four question. Sixty four question है, कौन सा शब्द भेद से संबंध नहीं रखता? भेद शब्द का अनेकार्थी शब्द नहीं है, ये पूछा है। अनेकार्थी नहीं है ये पूछा है, नहीं है। तो ऑप्शन क्या है? प्रकार, प्रकार। ऑप्शन बी है रहस्य, ऑप्शन सी है आपका भिन्नता, ऑप्शन डी है मूल्य। तो बताइए क्या होगा इसका आंसर, बताइए क्या होगा।
तो दिख रहा होगा आपको। देखिए भेद का मतलब क्या होता है, हम कहते हैं इसके कितने भेद होते हैं, कितने प्रकार होते हैं, तो इसका मतलब ये तो होगा ही, प्रकार भी होगा, रहस्य भी होगा, किसी का भेद छुपा हुआ है, ठीक है, भिन्नता भी होगी, मूल्य नहीं होगा, मूल्य इसका अनेकार्थी शब्द नहीं है, ठीक है, मूल्य इसका अनेकार्थी शब्द नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्सटी थ्री हो गया, सॉरी सिक्सटी फोर था ये, सिक्सटी फोर सिक्सटी थ्री तो वो था आपका जो अभी अलंकार वाला, ठीक है। चलिए अब है सिक्सटी फाइव से जो आपके ये क्या है आपका, ये गद्यांश है, गद्यांश मैं नहीं करा रही हूँ, आगे बढ़ते हैं। गद्यांश आप लोग कर लेंगे। गद्यांश तो क्या होता है, पढ़ने के ऊपर होता है, ठीक है, गद्यांश किसके ऊपर होता है, पढ़ने के ऊपर होता है, ठीक है। चलिए आगे है आपका, इसमें और क्या है, गद्यांश है, ये भी गद्यांश है, हाँ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नीरजा, सेवेंटी वन क्वेश्चन है, नीरजा कृति, नीरजा कृति, ठीक है, किसकी है ये पूछा है, किसकी है नीरजा कृति, किसकी है? तो ऑप्शन है महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा तो आपको पता चल गया होगा किसकी है, ये तो पता ही है, चंद्रवरदाई, चंद्रवरदाई, ठीक है। नंबर सी है तुलसीदास, तुलसीदास। नंबर डी है आप कौन सी है, सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत। तो बताइए किसकी है, तो ये किसकी, ये तो सबको पता है नीरजा किसकी है, ये किसकी है, महादेवी वर्मा की। किसकी है, महादेवी वर्मा की कृति है नीरजा, ठीक है, किसकी है, नीरजा महादेवी वर्मा की है। चलिए आगे, हिंदी भाषा, हिंदी भाषा किस भाषा से उत्पन्न हुई है, सेवेंटी टू, हिंदी भाषा किस भाषा से उत्पन्न हुई है, किस भाषा से उत्पन्न हुई है, बताइए, उत्पन्न हुई है तो हिंदी भाषा किससे उत्पन्न हुई है? ऑप्शन इसमें दे रखे हैं आपके, ऑप्शन दे रखे हैं बिहारी, किससे, बिहारी, द्रविड़, द्रविड़, संस्कृत, संस्कृत और अपभ्रंश, अपभ्रंश। तो बताइए किससे उत्पन्न हुई है, तो ये किससे हुई है, हिंदी भाषा किससे उत्पन्न हुई है, अपभ्रंश से, ठीक है। अगर अबट्ट होगा ऑप्शन में तो अबट्ट भी हो सकता है, बाकी हुई किससे है, अपभ्रंश से, किससे, अपभ्रंश से। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवेंटी थ्री क्वेश्चन, ठीक है, क्या गिरा भाई, उधर गिरा। सेवेंटी थ्री क्वेश्चन, वह बिल्कुल थक गया है। सेवेंटी थ्री क्वेश्चन है, सेवेंटी थ्री क्वेश्चन है, वह बिल्कुल थक गया है, वह बिल्कुल थक गया। इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण या रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो बताइए वह बिल्कुल थक गया, वो कितना थक गया, बिल्कुल थक गया, तो इसमें क्या होगा, तिहत्तर का हो जाएगा आपका सी, परिमाणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक वाचक विशेषण, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी, सेवेंटी थ्री का, ठीक है। सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर क्या है? मृदु शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। कौन सा? मृदु, ठीक है। कौन सा शब्द है? मृदु शब्द का पर्यायवाची नहीं है, पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन दे रखे हैं आपको कोमल, कोमल, नंबर बी मुलायम, मुलायम, नंबर सी मरसन, नंबर डी कूल। बताइए आंसर दीजिए, कौन से शब्द का जो मृदु शब्द है वो कौन सा शब्द है जो पर्यायवाची? देखो कोमल भी है, मृदु भी है, मुलायम भी है, कूल नहीं है, ठीक है। ये कूल है जो नहीं है, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। आंसर क्या हो जाएगा? डी। मृदु शब्द का कौन सा पर्यायवाची नहीं है? ठीक है, आपका कूल। चलिए आगे बढ़ते हैं। Seventy five question, seventy five कौन सा पूछा है? दिन और दीन का, दिन और दीन का सही अर्थ, सही अर्थ पूछा है, ठीक है। ऑप्शन दे रखे हैं दिवस और अमीर, दिवस और अमीर। ऑप्शन बी दे रखा है गरीब और दिवस, गरीब और दिवस। ऑप्शन सी दे रखा है अमीर और दिवस, अमीर और दिवस। ऑप्शन डी दे रखा है दिवस और गरीब। अब बताइए दिवस और गरीब, ये तो सबको पता होगा। देखिए दिन का क्या होता है? दिन का तो हो गया दिवस, ठीक है, और दीन का क्या हो गया? गरीब, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? दिवस और गरीब। कौन सा हो जाएगा? दिवस और गरीब। चलिए आगे, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, लास्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, आंखों के सामने, ठीक है। सेवेंटी सिक्स कौन सा क्वेश्चन है? आंखों के सामने, आंखों के सामने, सामने वाक्यांश के लिए सही शब्द पूछना है, ठीक है। क्वेश्चन कौन सा है? सेवेंटी शब्द पूछा है वाक्यांश के लिए शब्द क्या होगा? तो ऑप्शन ए है परोक्ष, ऑप्शन बी है प्रत्यक्ष, ऑप्शन सी है इसका प्रत्येक, ऑप्शन डी है प्रारूप, ठीक है, प्रारूप। तो क्या होगा? देखिए जब आंखों के सामने के लिए शब्द हो जाता है परोक्ष, क्या हो जाता है? परोक्ष। आंखों के सामने के लिए जो एक वाक्यांश का एक शब्द क्या होगा? परोक्ष, याद रहेगा परोक्ष। तो ये थी आपकी हिंदी की इम्पोर्टेंट क्लास जो मैंने आपको सत्रह फरवरी की सेकंड शिफ्ट का एग्जाम की पूरा पेपर कराया था, ठीक है। और मैं आपको जी के जी एस सारे पेपर लेके आऊँगी और बाकी रीजनिंग का सर करा ही रहे हैं और बाकी जो भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे वो मैं सभी करा दूँ। देखो आप लोग क्लास जब ये करेंगे और आपने मेरी क्लास देखी होंगी तो ये क्वेश्चन एक भी नहीं छूटेगा आपका, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो उम्मीद है आप क्लास करते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए, ठीक है। आपको बहुत अच्छी भर्ती निकल रही है, इतनी सारी भर्ती आ रही है, अगर आप तैयारी कर करते रहेंगे उम्मीद है आपकी कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। और आपको पता है इस समय गवर्नमेंट जॉब की कितनी वैल्यू है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।